इस वक्त हम अमित शाह के लोकसभा क्षेत्र है वहां मौजूद हैं और कुछ तो प्राउड फील होता होगा ना कि अमित शाह जी देश के गृह मंत्री और उनके संसदीय क्षेत्र में हम रहते हैं।
कि लोकसभा से खुद अमित शाह जो गृह मंत्री है वो खुद इधर से चुनाव जीते हुए, फिर भी आप गांधीनगर की भी हालत देख ले।
यहीं से है। देखिए बोल तो रहे हैं, थोड़ा दबी जुबान से बोल रहे हैं कि भैया
क्या कितना खड्डा पड़ा है, कितना पानी भरा है, कितनी गाड़ियां भी अंदर चली गई है। कांग्रेस सरकार आएगी तो फिर से फिर से वो अच्छे दिन आने वाले हैं हमारे। ये अच्छे दिन, हाँ तो कहा है अच्छा दिन?
मोदी जी ने भी तो अच्छे दिन बोले थे।
आय दुगनी होने वाली है। जो हवाई चंपल पहनने वाले, हवाई जहाज में पढ़ने वाले, अभी तो चंपल भी नसीब नहीं है उसको किसानों को।
खुद का बच्चा बीसीसीआई का सेक्रेटरी है जिसकी लाइफ पूरी सेट कर दी है।
बच्चे का पेट भर जाएगा, फैमिली का पेट भर जाएगा राम बोलने से, तो हम राम राम ही करें।
ग्राउंड पर आ जाइए, गांव गांव की समस्या दिखाइए।
एक बार उल्लू बने, दो बार बने, तीन तीन बार बनी, अब चौथी बार गुजरात की प्रजा उल्लू नहीं बनेगी। पूरी देश की जनता को कह रहा हूँ कि जो मोदी जी ने बोला है।
नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान। इस वक्त हम गुजरात के गांधीनगर दक्षिणी विधानसभा में मौजूद हैं और अगर ज़िले की बात करें तो ये ज़िला भी गांधीनगर ही लगता है। और फिलहाल लगातार गुजरात में बारिश हो रही है और बारिश के बीच कुछ लोगों के साथ मौजूद हैं। अक्सर यूपी और बिहार की तरफ जाएंगे तो इस तरह की जो जगह है उसको घेर बोला जाता है। यहाँ क्या कहते हैं, खाली सी जगह जो होती है घर, वाड़ा।
वाड़ा वाड़ा बोलते हैं हाँ।
यहाँ पर वाड़ा बोलते हैं और यूपी बिहार की तरफ इसको घेर बोला जाता है। तो आज तमाम लोग हैं और तमाम लोगों से बातचीत करेंगे और चुनाव को लेकर जैसा लगातार माहौल बनता जा रहा है और तमाम नेता ग्राउंड पर भी उतर रहे हैं, तो तमाम लोगों से बातचीत करते हैं। चलिए शुरुआत आपसे करते हैं, क्या नाम है?
फैनिल पटेल।
पटेल। तो पटेल साहब बताइए कि क्या माहौल दिखाई दे रहा है, और पटेल समाज का तो वैसे ही पिछली बार खूब वर्चस्व रहा है चुनाव में, तो क्या मानते हैं आपकी बार?
इस बार लगता है कि बीजेपी पूरी तरह से फेलियर हो चुकी है। इधर एंटी इनकम्बेंसी लगने वाली है, क्योंकि जिस देश में जो दो लोग शासन कर रहे हैं वो गुजराती अपने आप को बताकर शासन कर रहे हैं, गुजरात मॉडल पे उनको वोट लेने की बात कर रहे हैं और सत्ता में जब भी आए तब गुजरात मॉडल की बात की, लेकिन आप जब ग्राउंड लेवल पे देखोगे तो गुजरात मॉडल पूरी तरह से फेल हो चुका है।
हम्म, हाँ, हाँ,
जब दो इंच भी बारिश गिरती है तो पूरे रास्ते के अंदर पानी भर जाता है।
सबसे ज्यादा समस्या यही है, कई जगह तस्वीर आई सड़क जमीन पर।
अभी अभी जो स्मार्ट सिटी बता रहे हैं अहमदाबाद को, जो स्मार्ट सिटी बता रहे हैं उसकी आप हालत देख सक देख सकते हैं।
हाँ, हाँ,
दो इंच भी बारिश आती है तो पानी इतना बढ़ जाता है कि लोगों को समस्या हो रही है। और चुने हुए कॉरपोरेटर जो जनता के बीच जाने चाहिए उसकी वजह वो अपने संगठन के काम करने हम चुनाव कैसे जीते उसके बारे में व्यस्त होते हैं, जनता के बीच में बिल्कुल भी जाते नहीं है।
अच्छा, हाँ, अच्छा। गुजरात में हमने अहमदाबाद की तस्वीर देखी है और लगातार हमने दिखाई भी है। फिलहाल गांधीनगर पहुंचे हैं, तो गांधीनगर में क्या हालात हैं?
बिल्कुल गांधीनगर गुजरात का कैपिटल है, इधर जो विकास होना चाहिए वो विकास बिल्कुल भी नहीं हुआ।
हाँ,
यहाँ की लोकसभा से खुद अमित शाह जो गृह मंत्री है वो खुद इधर से चुनाव जीते हुए, फिर भी आप गांधीनगर की भी हालत देख ले तो रास्ते में बिल्कुल गड्ढे पड़ चुके हैं, लोगों की गाड़ियां फंस चुकी है, स्कूल बस फंस चुकी है और चौमासा के अंदर जो प्री मानसून की बात करते हैं वो कहीं पर दिखी नहीं है।
यहीं से है।
इधर न्यूसेंस इतना फैल गया है कि लोग
अमित शाह के लोकसभा क्षेत्र ये लगता है, तो यहाँ पर भी काम नहीं हुआ है।
नहीं, बिल्कुल अमित शाह अपनी चुनावी रैलियां में अदर स्टेट में अपने मत विस्तार में तो कभी दिखते नहीं, अगर दिखे तो मात्र
मुलाकात हुई कभी?
नहीं, अमित शाह जी से मुलाकात नहीं होती है और किसी की भी मुलाकात नहीं। वो आते हैं तो अपने संगठन से लोगों को मिलते हैं और चुनाव कैसे जीते उसके बारे में रणनीति बनाने में ही वो व्यस्त रहते हैं।
चलिए आप बताइए, आप आप कभी मिले हैं अमित शाह जी से? मुलाकात हुई एज अ यहाँ के जिस तरीके से वो सांसद हैं और एक सांसद प्रतिनिधि होने के नाते?
नहीं, कभी नहीं देखा।
कभी?
अभी यहाँ कमलम में आके गांधीनगर आके चले जाते हैं अमित शाह जी अपने विस्तार के।
हाँ।
वो अभी देश का गृह मंत्री है, फिर भी वो प्रजा का कुछ लक्ष्य ही नहीं है कि प्रजा को कितनी महंगाई बढ़ी है, क्या क्या तकलीफ पड़ती है, रोड रास्ते का क्या क्या तकलीफ पड़ती है। जो मॉडल बता रहे हैं तो मॉडल बिल्कुल फेल है।
अच्छा, फेल है वो तो गुणगान तो पूरे देश में और दुनिया भर में चल रहा है।
हाँ हाँ, गुणगान गाना गाना एक तरफ है और सही में देखना एक तरफ है।
हाँ। अच्छा,
और आपने तो सब जगह देखा है वो क्या कितना खड्डा पड़ा है, कितना पानी भरा है, कितनी गाड़ियां भी अंदर चली गई है गटर में। ये आपको तो विकास देख रहा है ना, मोदी जी की विकास यात्रा में भी।
अमित शाह जी गृह मंत्री है देश के, यहाँ तो सबसे ज्यादा होना चाहिए, आपके गांधीनगर में तो सबसे ज्यादा विकास होना चाहिए।
हाँ, मैं भी मानता हूँ सबसे ज़्यादा विकास होना चाहिए, लेकिन हुआ ही नहीं तो क्या करें। आप सब सब मीडिया वाले को बोलो, आप सब जगह देखते हो समाचार में भी, अहमदाबाद में, गांधीनगर में, पूरे गाँव में क्या क्या परिस्थिति है। परिस्थिति तो है ही, उसमें तो कोई झूठा ही नहीं, भले वो झूठ बोले।
चुनाव चुनाव आने वाला है, 2024 का भी आने वाला है कुछ दिनों में, मतलब कुछ महीनों बाद मान लेते हैं, डेढ़ साल लगभग वक्त बाकी है और विधानसभा का तो फिलहाल में ही है, तो क्या सोच रही है जनता?
जनता सत्ताईस साल के झूठी सरकार और फेल सरकार के बिल्कुल परेशान हो गई है। जो आज मैं जनता को यही बात कह रहा हूँ, पूरी देश की जनता को, गुजरात की जनता को तो कह रहा हूँ, पूरी देश की जनता को कह रहा हूँ कि जो मोदी जी ने बोला है, एक भी वादा निभाया है बरोबर, तो आप सब भाजपा को वोट देना, नहीं तो कांग्रेस सरकार जो भी विकास किया था, कांग्रेस सरकार में जो भी चीज वस्तु मिलती है, बहुत पेट्रोल
नहीं, क्या क्या उम्मीद है कांग्रेस अगर आती है तो क्या उम्मीद है कांग्रेस?
कांग्रेस सरकार आएगी तो फिर से फिर से वो अच्छे दिन आने वाले हैं हमारे।
अच्छा, अच्छे दिन आने वाले हैं।
हाँ, ये अच्छे दिन।
और मोदी जी ने भी तो अच्छे दिन बोले थे।
हाँ, तो कहा है अच्छा दिन, महंगाई अच्छी बढ़ी बरोबर, ये विकास अच्छा हुआ, सब कंपनियां बिक रही है, इतने तो अच्छे दिन आ गए ना, सब जनता ही भोगती है।
हाँ, तो सत्ताईस साल में भी यहाँ अच्छे दिन नहीं आ पाए।
नहीं, कोई कोई भी महंगाई सौ दिन में घटाने का वादा था मैं मोदी जी का, जीएसटी भी घटाने का वादा था, अभी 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 देखो ना, वो दूध दही सास सब वो गरीब, हाँ सब पे जीएसटी लगा दिया तो पब्लिक क्या खाएगी?
हाँ, सब पे लग गया जीएसटी। हाँ,
कितना महंगा हो गया सब, महंगाई बढ़ाने का। बैंक घोटाले में गए उसका तो पैसा वापस लाए नहीं, काला काला धन लाने वाला था, सबके अकाउंट में पंद्रह पंद्रह लाख डालने वाले थे, अभी पंद्रह हजार भी नहीं आए।
चलिए भैया, काफ़ी शिकायत है। इस वक्त हम अमित शाह के जो इनका लोकसभा क्षेत्र है वहाँ मौजूद हैं और लोगों की शिकायत सुनिए कि एक के बाद एक क्या शिकायतें हैं यहाँ पर। तो आप बताइए, क्या मानते हैं, युवा है और युवाओं को लेकर क्या कुछ रहा है पूरे गुजरात में और देश की बात करें, चूँकि प्रधानमंत्री के लिए गृह मंत्री यहीं से आते हैं।
युवाओं को लेकर तो बहुत बढ़िया योजनाएं आई, युवाओं को पंद्रह करोड़ युवाओं को रोजगार देने वाले थे, अभी दस लाख को रोजगार देने वाले थे, रोजगार ही नहीं मिल रहा है।
हाँ।
युवा तो ढूंढ रहे हैं वो दूरबीन लगा करके, रोजगार कहाँ है?
नहीं, लेकिन वो कह तो रहे हैं कि भैया अग्निवीर वाले जो योजना है अग्निपथ, उसमें तो कोई युवा रोजगार लेने को तैयार नहीं है।
क्यों क्यों अग्निपथ में क्यों युवा रोजगार लेगा? खुद का बच्चा बीसीसीआई का सेक्रेटरी है जिसकी लाइफ पूरी सेट कर दी है, तो जो बच्चा चार साल के अंदर बारह बारहवीं कक्षा से बाहर निकलेगा, अग्निपथ के अंदर जाएगा, चार साल के अंदर वो रिटायर्ड हो जाएगा, तो कौन से कौन सा बच्चा चार साल के अंदर रिटायर्ड होने की अपनी जो हिम्मत करेगा कि मैं चार साल के अंदर रिटायर्ड हो जाऊँ? अब खुद सेवेंटी ईयर प्लस के होकर देश के प्रधानमंत्री बने बैठे हो, तो कौन सा युवा ऐसा सोचेगा कि मैं चार साल में रिटायर्ड हो जाऊँ, उसके बाद मेरा फ्यूचर क्या होगा? रोजगार तो है ही नहीं, तो मैं क्यों अग्निवीर में जाऊं?
अच्छा, आ, आप कह रहे हैं कि विधानसभा में बता रहे थे काम नहीं हुआ, लेकिन अगर गृह मंत्री है तो कुछ तो उन्होंने काम ऐसा किया होगा ना अपने विधान लोकसभा क्षेत्र में।
गृह मंत्री ने काम किया है, रोड पर खड्डे पड़े, वो काम गृह मंत्री ने किया है। अभी युवा बेरोजगार है उनकी विधानसभा में, लोकसभा क्षेत्र में, वो काम गृह मंत्री ने किया है। जो पूरी पाठशाला है उसकी हालत बिस्मार है, वो काम गृह मंत्री ने किया है। इतना तो सारा काम किया है, जनता क्यों समझ नहीं रही है कि गुजरात को जो बता रहे हैं सत्ताईस साल विकास के, तो सत्ताईस साल में गुजरात को बर्बाद करने का काम ये गृह मंत्री ने किया है।
चलिए ठीक है, आप बताइए क्या नाम है? अरे बता दीजिए थोड़ा सा, शर्माइए मत, क्या नाम?
मेरा विनोद विनोद भाई।
अच्छा विनोद भाई बताइए, क्या मतलब आपके गृह मंत्री देश के हैं और उनके विधानसभा लोकसभा क्षेत्र में है, तो कुछ तो प्राउड फील होता होगा। थोड़ा बता दीजिए क्या हो गया, बता दीजिए थोड़ा सा, कुछ तो प्राउड फील होता होगा ना?
नहीं नहीं नहीं। नहीं नहीं नहीं।
नहीं बोलेंगे, चलिए भैया नहीं बोलेंगे। आप बताइए भैया, कुछ तो प्राउड फील होता होगा, उनके लोकसभा क्षेत्र में आप रहने वाले हैं।
नहीं, फिर से नहीं, वो तो देश के गृह मंत्री है, प्रधानमंत्री है, वो एक ही काम करते हैं, जो कांग्रेस को कैसे तोड़ दिया जाए।
अच्छा
कांग्रेस के सब विधायकों को उठा के उठा के पैसे खरीद लेकर खरीद लेते हैं और दूसरा तो कुछ काम करते ही नहीं है।
अच्छा,
गांधीनगर के सब अब ग्राउंड पर आ जाइए, गांव गांव की समस्या दिखाइए।
हम्म।
गांव सब गांव बेहाल है, सब गांव में जो दारू बारू है वो पूरी रोक टोक से बिका जाता है, फूल बिका जाता है।
अच्छा, हाँ, फुल बिक रही है बिहार के तरह।
आप आप हमारे साथ मीडिया लेके आइए, हम आपको दिखाएंगे।
हाँ, अच्छा,
सरे चौक जाहिर में बिक रहा है, पुलिस कुछ काम नहीं कर, करती सारे गांव में।
कहाँ कहाँ दारू बिकता है? अच्छा, सारे गांव बिकता है।
हाँ, जब जो जो गांव है वहाँ पे बेटों का दे दनादन दारू बिक रहा है।
अच्छा, कहते थे कि दारू तो सिर्फ बिहार में ही बिकता है, वहां बैन है लेकिन बिकता है।
नहीं, अभी तो जब जो पंजाब का मॉडल था, पंजाब उड़ता पंजाब था, वो अब गुजरात पर उड़ता हो गया है।
अच्छा,
अब तक तो दारू बिक रहा, रहा था, अब तो वो ड्रग्स और ब्राउन शुगर और वो अफीम और गांजा पूरा गुजरात में मिल रहा है।
देखिए भैया, उड़ता पंजाब था, आपने फिल्म शायद देखी हो, आ, लेकिन अब यहाँ पर जो है उड़ता हुआ गुजरात बता रहे हैं इसको। तो उड़ता हुआ गुजरात कैसा लग रहा है ये बताइए, जैसे ये बता रहे हैं।
बिल्कुल वो बात करें उड़ता हुआ गुजरात की, उनकी बात बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ से दो किलोमीटर के एरिया में बहुत ही जो नेशनल लेवल की हमारे कॉलेज है, पीडीपीयू, जीएनएलयू, जो लो यूनिवर्सिटी, पूरी नेशनल की अच्छे में अच्छी कॉलेज इस एरिया के दो किलोमीटर के अंदर ही है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप छानबीन करने जाएंगे तो शाम तक पूरे चरस, दारू, ड्रग्स वो खुलेआम बिकाऊ हो रहा है और यहाँ पर कोई पुलिस एक्शन नहीं रही, ले रही है। और युवान जो ड्रग्स और दारू के नशे के अंदर उनको रोजगारी देने की जगह पे वो लोग अभी उनको दारू और ड्रग्स का सेवन कराने पे
चलिए, चार पांच महीने बाद चुनाव है, कोई चार पांच ऐसे मुद्दे जो दिमाग में है और जिसको लेकर वोटिंग आप लोग करने वाले हैं?
जी बिल्कुल, सबसे पहले तो महंगाई है जो बिल्कुल मिडिल क्लास के लोगों को और गरीब लोगों को जो लागू पड़ता है।
महंगाई है,
फिर बेरोजगारी है। अब बेरोजगारी की बात करें तो युवान परेशान है, उनको नौकरी देने की जगह लाठी और डंडा पड़ रहे हैं। और तीसरी बात, जो यार लोअर ऑर्डर की जो परिस्थिति बिगड़ी है, खुलेआम लड़कियों का गले काटे जा रहे हैं, खुलेआम यहाँ पर चोरी, तस्करी, लूटपाट, मारामारी हो रही है। और हमारे गृह मंत्री
मतलब प्रशासन व्यवस्था दुरुस्त नहीं है।
बिल्कुल प्रशासन पूरी तरह से फैले, खाली बातें करते हैं, दिखाने के और चबाने के दोनों दांत अलग है।
हाँ, अच्छा, चलिए ठीक है। आपका क्या नाम है?
अशोक सिंह गोहिल।
हैं? अशोक जी। तो अशोक जी बताइए कि आ, जो सवाल मैंने इनसे किया था कि कुछ तो प्राउड फील होता होगा ना कि अमित शाह जी देश के गृह मंत्री और उनके संसदीय क्षेत्र में हम रहते हैं, कुछ तो प्राउड फील होता होगा।
हम्म बराबर। अरे पूरा फेल हो गया है।
अच्छा, दबी जुबान से क्यों बोल रहे हैं आप?
हाँ। नहीं नहीं पूरा फेल हो गया है, कुछ नहीं है इसमें, बस कुछ नहीं है, कुछ नहीं।
अच्छा, कुछ नहीं है, हैं? देखिए बोल तो रहे हैं, थोड़ा दबी जुबान से बोल रहे हैं कि भैया फेलियर तो है लेकिन खुल के नहीं बोल पा रही है जनता। तो ये बताइए कि अब की बार क्या लगता है कि जिस तरीके से बीजेपी ने 27 सालों में जो कहने कि हमने काम किया है, तो लोग उसको वोट में एक बार फिर से तब्दील हो पाएगा उनका या बदलाव होगा?
नहीं, गुजरात की प्रजा अब जान गई है, अब फिर से उल्लू बनने वाली नहीं है। गुजरात की प्रजा फिर से उल्लू बनने वाली नहीं है। ये महंगाई में दो दो छेड़े इकट्ठे ही नहीं होते कि एक एक साइड तो बेरोजगारी है, कुछ इनकम बंद हो गई है, और दूसरी साइड वो किसान किसानों गांव में रहते हैं तो किसानों को रासायनिक खातर का भाव आप देखिए, उसकी उपज का भाव नीचा और रासायनिक खातर का बढ़िया इतना बड़ा हो गया है। जब मोदी जी ने बोला था कि कांग्रेस कांग्रेस वो यूरिया खातर रासायनिक खातर सब प्राइवेट कंपनियों के देती है, तो अब मैं पूछता हूँ आप कहाँ देते हो तो इतना भाव बढ़ गया? अब आप कहाँ देते हो तो इतना भाव बढ़ाया?
हाँ, वो तो किसानों को लेकर, आप किसान की बात कर रहे हो तो किसानों की आय दुगनी को लेकर भी बात कही थी उन्होंने।
हाँ हाँ, आय दुगनी होने वाली है। जो हवाई चंपल पहनने वाले, हवाई जहाज में फड़ने वाले, अभी तो चंपल भी नसीब नहीं है उसको किसानों को।
अच्छा, चप्पल भी नसीब नहीं है।
हाँ, चंपल भी नसीब नहीं है, चंपल बिना चलते।
अच्छा,
अब वो घर में एक दो बच्चे पढ़ने वाले हो तो उसकी फी देखो, शिक्षण का प्राइवेटीकरण हो गया तो उसकी फी देखो, बरोबर सब महंगाई बढ़ गई तो किसान कितना भी मेहनत करे, कितनी भी ऊपर लाए, वो उसको कुछ बचत होता ही नहीं है।
हाँ, तो किसान से जुड़े हुए आप मुद्दे उठाते हैं।
हाँ, किसान से और प्रजा का दोनों ही मुद्दा उठाता हूँ।
अच्छा, ये बताइए, सबसे ज्यादा यहाँ समस्या जो है वो शहर के अंदर है या गांव के अंदर है?
शहर गांव दोनों में ही ये समस्या, बेरोजगारी और इनकम की तो दोनों में है। आप व्यापारी को जाके पूछो तो जीएसटी भर भर के इतना व्यापारी को जीएसटी लगेगा तो जीएसटी चढ़ा के उसका प्रॉफिट चढ़ा के पब्लिक को देगा तो पब्लिक कैसे खरीदेगी? अभी चावल गेहूं सब में भी जीएसटी बढ़ा दिया तो हाँ, गरीब मध्यम वर्ग क्या खाएगा?
कल से ही लगा। तो गुजरात चुनाव के मुद्दे क्या क्या होने वाले हैं ग्राउंड पे, थोड़ा सा इधर खिसक जाएंगे। हाँ, ग्राउंड पे गुजरात चुनाव के मुद्दे क्या क्या होने वाले हैं?
गुजरात चुनाव के मुद्दे यही होने वाले हैं हमारे। कम महंगाई पहले घटाएंगे, पेट्रोल डीजल से लेके खाद्य चीज़ों का सबका भाव घटाएंगे, उसको काबू में लाएंगे महंगाई, बरोबर।
महंगाई का दूसरा,
दूसरा, बेरोजगारों को रोजगारी देने का, अभी कितनी सीटें खाली है, खाली इतना इतना पूरे देश में भारत में सब वादे किए थे, सब एक साल में दो करोड़ लोगों को रोजगारी दूंगा मोदी जी ने बोला था, अभी किसको दिया?
ठीक है, तीस, तीसरा जल्दी जल्दी बताइए, तीसरा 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 मुद्दा।
हाँ, तीसरा मुद्दा यही है कि शिक्षण प्रथा जो सरकारी स्कूलें बंद की है वो चालू करेंगे और वो प्राइवेट से आधी फी में हम उसको शिक्षण, बढ़िया शिक्षण देने वाले हैं।
चलिए, चौथा कौन सा होगा? एक तो सड़क का भी आप बता रहे थे पहले।
हाँ, शिक्षण में जो सड़क आए तो किसानों को बिजली बारह घंटे देंगे, उसका रासायनिक खातर पे सब्सिडी बढ़ा के उसको रासायनिक खातर दवाएं।
अच्छा, चुनाव के वक्त में आपने देखा होगा कि अभी तो आप ये मुद्दे गिनवा रहे हैं, हाँ। लेकिन चुनाव से दस दिन बीस दिन पहले मुद्दे ही बदल जाते हैं। वो तो ये कहते हैं कि जय श्री राम और फिर उस मुद्दे पे वोट वोट हो जाता
नहीं, वो जय श्री राम बोले तो हमको राम ही बोलने का ही है बस, प्रजा को राम में पेट भर जाएगा।
राम बोलने से पेट भर जाएगा, बच्चों का पेट भर जाएगा, फैमिली का पेट भर जाएगा राम बोलने से? तो हम राम राम ही करें।
हाँ, नहीं तो वोटिंग तो इसी मुद्दे पे करते हैं लोग।
है, वोटिंग तो उसी मुद्दे पे करे।
हाँ।
वो उल्लू बनाते हैं।
हाँ।
कोई भी प्रजा एक बार उल्लू बने, दो बार बने, तीन तीन बार बनी, अब चौथी बार गुजरात की प्रजा उल्लू नहीं बनेगी और उसको नमस्ते कर देगी कि भाई दूसरा वादा झूठा वादा मत दो।
अच्छा, नहीं बने। हाँ। चलिए चलिए, युवाओं के कौन कौन से मुद्दे होने वाले, जल्दी जल्दी बता दीजिए फिर।
पहला तो बेरोजगारी का मुद्दा, शिक्षण का मुद्दा, युवाओं को जो अभी समस्या आ रही है कि जो नया स्टार्टअप करना चाहते हैं सरकार की ओर से कोई प्रोत्साहन नहीं मिल रहा है, उसका एक मुद्दा रहेगा।
हाँ हाँ
अभी जो महंगाई, बढ़ती महंगाई, वो युवाओं को भी एक मद्देनजर मध्य जो नज़रें आ रही है कि उनको बेरोजगार है, महंगाई बढ़ रही है, साथ में युवाओं के लिए कोई योजना ही सरकार बनाती नहीं है। देखो राजस्थान के अंदर जैसे शिक्षण का अलग बजट आया, हेल्थ का अलग बजट आया, युवाओं को लेकर अलग बजट आया, पर गुजरात के सारे मंत्री पढ़े लिखे नहीं है, तो युवाओं को लेकर क्या सोचेंगे?
सटा हुआ है बिल्कुल ये तो।
हाँ, दस पास है जो गृह मंत्री है, शिक्षण मंत्री बनाया है तो वो भी चार पास है शायद। गुजरात के मुख्यमंत्री खुद पढ़े लिखे नहीं हुए, तो गुजरात के युवाओं को लेकर क्या सोचेंगे?
चलिए भैया, युवा युवाओं की बात सुन ली और यहाँ के जो आम जनता है, तमाम लोग हैं, उनकी बात हमने सुन ली। और क्या कुछ मुद्दे हैं गुजरात के, क्या कुछ रहने वाले हैं चुनाव में, ये आप देख लीजिए, समझ लीजिए, क्योंकि लगातार हम ग्राउंड से तस्वीर दिखा रहे हैं आपको। फिलहाल तीन चार घंटे से एक बार दिखा दीजिए ज़रा, तीन चार घंटे से लगातार बारिश हो रही है और बारिश के बीच हमने सोचा कि घेर के अंदर बैठ के लोगों से बातचीत कर दी की जाए। तो लगातार हम गुजरात से आपको तस्वीर दिखाते रहेंगे। फिलहाल इस वक्त हम गांधीनगर में मौजूद थे और यहाँ से तस्वीर दिखा रहे थे, लगातार तस्वीर आपको दिखाते रहेंगे। फिलहाल के लिए नमस्कार।